हलो गाइज यहों है इस भी खूबसूरत होम डेकॉरेटेल, प्लांट के लियूल में यहां ग्रीनस्पाइड प्लांट यहीं is इसे इलावा एक यहां एंट काफी पौलीबफिकेश्न के लिए वगया गूठ अच्छेंग में लगा था EACE कि इतना फैल चुका है इसकी जड़े हैं देखिए ट्यूबर्स तो हम इसको इजिली ट्रांस्प्लांट कर सकते हैं और एक ही पोदे से हमारे आगे काफी पोदे बन जाएंगे स्पाइडर प्लांट पे सर्दियों का काफी बुरा असर पड़ता है तो इस दोरान आपको अपने प्लांट को या तो ग्रीन हाउस में रखना पड़ेगा या फिर किसी पॉली बैक की शीट से आप इनको ढख दीजिए और हर हपते आपको इनको अच्छे से पानी भी देना ह होगा तभी आप अपने प्लांट को बचा पाएंगे और यह देखिए मैंने नवंबर की शुरुआत में ही मैंने इनको ढख दिया था और यह जनवरी का महीना है हमारे सभी प्लांट काफी है और हर हपते हम इनको पानी देते रहें इसी से प्लांट जो है सर्वाइव रहे इसको नॉर्मल गाडन सोल के साथ कीचन कंपोस्ट या फिर काव डंक मैनियोर मिला के दे सकते हो लगए 20% और लगए 6 महीने में आप एक बार यह फर्टिलाइजर जरूर दे और दूसरा नए पोदे तियार करने के लिए आप इनी की जड़ों से कुछ पोदे निकालके इन अच्छे रिजल्ट मिलते हैं देखिए इस पाइड़ प्लांट के छोट पोदी लगवग चार महीने के है मैंने को अक्तूबर में रनर से लगाया था और देखिए काफी अच्छी ग्रोथ हो रही है इनकी स्पाइड़ प्लांट हावा में मुझूद जैसे कारवन मौन ओक्साइड और फॉर्मेलडी हाइड जैसी गैसों को खतम करता है यहावा को शुद्ध करता है तो प्यूरिफिकेशन के लिए और भी काफी प्लांट है तो यह भी एक बहुत अच्छा प्लांट है जिसको स्पाइड बाद रिजल्ट मारा ग्रीन स्पाइड बलांट काफी हेल्दी है और देखिए इनकी खूबसूरत हरी पत्यां गर्मी हो यह सर्दी हो टोटल अभी आउटडोर में ही रहता है तो सर्दियों का मैंने पहली वी आपको बताया था कुछ खास असर नहीं पढ़ता इस प्लांट पर और गर्मियों को दर्ना नश्पाइड की नमी को बनाये रखें और काफी अच्छा हरा भरा दिखने में लगता है फिर यह प्लांट और इसके लाव एक ही पोदे से आप और भी काफी बना सकते हो और मैंने काफी पोदे भी किये हैं देखेजि़। इसमेर रणर्स आते हैं उन डिरनर्स को आप कभी भी निकाल के लगा सकते हो हलांकि तेज सर्दी और तेज गर्मी के दोरान आप ऐसा मत करें क्योंकि उस दोरान प्लांट की कुछ खास अच्छी ग्रोथ हो नहीं पाती सितंबर, अक्तूबर, नॉमबर और उसके लावा जनवरी, फर्वरी, मार्च, एपरल में आप इसको कभी भी प्रोपगेट करें काफी अच्छी आपको ग्रोथ मिलेगी जब भी आप स्पाइड प्लांट को लगाएं तो एक चीज का ध्यान रखे कि इनको आप किसी बड़े पॉली बैग में या किसी बड़े गमले में ही लगाएं क्योंकि इनकी जड़े जो ट्यूबर्स होती है तो ऐसे में इस प्लांट को काफी बड़े पोट की जुरूरत पड़ती है देखिए इस green spider plant को मैंने इस polybag में लगाया है जो थोड़ा लंबा तो है अब देखिए इसकी जो roots है वो काफी बढ़ चुकी है देखिए यह है ribbon grass जो की spider plant की तरह ही लगता है यह भी काफी खूबसरोत प्लांट है और मैंने कुछ छोटे पोधे की पोली बैंग में लगाया हुए थे और मैंने इसको भी separate कर दिया है यह plant जिब थोड़ा बड़ा हो जाता है तो आप इनकी जड़ों से कुछ पोधे निकालके इनको separate कर दीजी तो ऐसे आप काफी नए पोधे बना सकते हो तेज गर्मियों में आप अपने इन प्लांट को partial light में रखे और सर्दियों से भी इनको बचाए रखे और गर्मियों क इनको जुरूर पोगेट करूंगा तो spider plant के एक ही पोधे को लोगा के हम काफी पोधे तयार कर सकते हैं सुगाई spider plant को लगाना इसकी केर करना और नए पोधे तयार करना बहुत आसान है आप इसको जुरूर ट्राइ करें और इस वीडियो से रिल डिटेगर आपको क्यों खश्चना तो आप मुझे comment box में जुरूर बताएं और इस वीडियो को like भी कर दे और वीडियो देखने के या मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें मिलती है किसे और प्लाट की वीडियो में धन्यवाद